हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल share Bazar with Ayush और चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो शुरुआत करेंगे विप्रो से। तो विप्रो ने कह सकते हैं फ्राइडे के सेशन में करीबन दो रुपये चालीस पैसे की गिरावट दिखाई, करीबन point four nine percent share गिरा। लेकिन पिछला हफ्ता कह सकते हैं विप्रो के लिए कोई खास बढ़िया था नहीं, लेकिन हाँ पिछले एक महीने में शेयर में अच्छी खासी गिरावट हमको देखने को मिल गई है। लेकिन कल दोस्तों स्टॉक जो है वो डेफिनेटली काफ़ी एक्शन में रहता हुआ देखने को मिलेगा। ऐसा क्यों होने वाला है ये आप देख लीजिए। तो बड़ी खबर क्या है? बड़ी खबर ये है कि दोस्तों विप्रो के सीईओ थेरी डेलापोर्टे ने अपना रेजिग्नेशन दे दिया है। जी हाँ, उन्होंने रिजाइन कर दिया है। और अब क्वेश्चन यही है कि विप्रो के शेयर्स किस तरीके से कल ओपन होने वाले हैं। ये बात ध्यान रखिएगा, सीईओ का अगर किसी सीईओ का रेजिग्नेशन हमको देखने को मिल रहा है तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी न्यूज़ है। क्यों? Because no doubt दोस्तों इस पर रिएक्शन हमको देखने को मिलता है, क्योंकि जो आने वाला सीईओ होता है वो इनसे बेहतर है या इनसे आ, इनसे बेहतर नहीं है, उनका ट्रैक रिकॉर्ड कैसा है, बाजार वो समझने की कोशिश करता है। Because एक बात ध्यान रखिए कि सीईओ ही है वो जो कंपनी को दोस्तों चलाएगा आने वाले सालों के अंदर, मतलब आने वाले समय के अंदर, और वही दोस्तों कंपनी को लीड करेगा। तो अगर सीईओ अच्छा है तो नो डाउट देखिए कंपनी ग्रो करेगी, बट अगर सीईओ में उतना पोटेंशियल नहीं दिखता है और उसके जो पास्ट के वर्क है वो बढ़िया नहीं है तो मार्केट्स ऑटोमेटिकली देखिए उसको प्राइसिंग करने की कोशिश करने लग जाता है और गिरावट दिखा देता है। तो नो डाउट कल एक्शन में रहता हुआ नजर आएगा। वैसे इनकी एक्चुअल परफॉर्मेंस किस तरीके की रहेगी वो तो जब कंपनी के नंबर्स आगे पेश होते जाएंगे तब हम ज़्यादा सही तरीके से एनालाइज कर सकते हैं। But no doubt market short term तो रहता ही है, तो सेंटिमेंटल कल इफेक्ट कितना आ सकता है उसके ऊपर यहाँ पे बात आई है। तो मार्केट एनालिस्ट ये बिलीव करते हैं कि जो मार्केट है वो पॉजिटिवली रिएक्शन देगा, क्योंकि जो इनके नए सीईओ है उनका नाम है श्रीनिवास पालिया, वो दोस्तों नए सीईओ और एमडी कंपनी के बने। इसका मतलब क्या है कि इनकी एक्सपेक्टेशंस क्या है कि अच्छा ही आपको बाजार में रिएक्शन देखने को मिलेगा। श्रीनिवास पालिया दोस्तों यहाँ पर अब सक्सीड करेंगे him as Wipro's new MD and CEO. ये दोस्तों खबर निकल कर आ रही है। मार्केट का रिएक्ट पॉजिटिवली देखने को मिलेगा क्योंकि एक वेटरन है ये जो विप्रो के लीडर है, मतलब विप्रो को लीड करेंगे अब यहाँ से with extensive industry knowledge is the new CEO. We can expect a move towards 525 levels in the coming days. तो इस तरीके की एक्सपेक्टेशन अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक्सपर्ट्स लगाए जा रहे हैं कि यहाँ पर अच्छी तेज़ी हमको कल देखने को मिल सकती है। देखिए वैसे कुल मिलाकर चार साल तक रहे, अगर मैं लास्ट पाँच सालों की बात करता हूँ तो विप्रो के अंदर ऐसा नहीं कि कोई बहुत बड़ा अपमूव आया। अगर आप विप्रो को देखेंगे तो जैसा IT सारे शेयर चले वैसे ये भी गया, बट उसके बाद अगर आप देखेंगे तो कोई खास रिएक्शन नहीं दिखाया, मतलब शेयर ने कोई खास ऐसा बड़ा मूव नहीं दिखाया। पाँच साल में सत्तर परसेंट के रिटर्न ठीक होते हैं, बट ऐसा नहीं कि बहुत जोरदार रिटर्न है या फिर बहुत शानदार यहाँ पर इन्वेस्टर्स की कमाई करवाई है। तो ओवरऑल मतलब ठीक है, मतलब इनका परफॉर्मेंस आप कह सकते हैं कि ठीक ठाक रहा, कोई बहुत शानदार भी नहीं और कोई बहुत ख़राब भी नहीं, बहुत शानदार भी नहीं रहा, यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी। इसीलिए दोस्तों यहाँ पर अब जो नए सीईओ आए हैं इनको लेकर मेरे हिसाब से भी देखिए बाजार पॉजिटिवली रिएक्शन ही देगा, क्योंकि इनके पास नॉलेज अच्छा है, ये माना जा रहा है, अच्छा इंडस्ट्री का नॉलेज है। और नो डाउट देखिए यहाँ पर अब देखते हैं बाजार कल किस तरह से रिएक्शन देगा, बट अच्छा रिएक्शन है, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशन है। अगला दोस्तों स्टॉक है बंधन बैंक, जिसके अंदर करीबन पचपन पैसे की गिरावट हमने देखी थी फ्राइडे के सेशन में। पिछले हफ्ते दोस्तों ये शेयर सात परसेंट चला तो अच्छी खासी तेज़ी हमको देखने को मिली, बट यहाँ पर भी एक बड़ा झटका लगा है इनको। क्या झटका लगा है?
तो दोस्तों चंद्रशेखर घोष ने रिटायरमेंट ले लिया है एज बंधन बैंक चीफ। तो बिल्कुल इनके भी चीफ ने दोस्तों यहाँ पर रिटायरमेंट ले लिया है। लेकिन खबर क्या आ रही है? खबर ये आ रही है कि दोस्तों ये एक्टिव रोल प्ले करेंगे इनकी होल्डिंग कंपनी के अंदर। अब देखिए यहाँ पर भी आपको मैनेजमेंट में चेंजेस देखने को मिलेंगे, बट माना जा रहा है कि होल्डिंग कंपनी में इनका योगदान आपको रहता हुआ देखने को मिल सकता है। वैसे देखिए चंद्रशेखर घोष कंपनी के सीईओ है और मैनेजिंग डायरेक्टर भी है, जो रिटायर करेंगे in the month of July. और ऑलमोस्ट आप देखेंगे nearly a quarter of century of leading the financial institution that started as a micro finance lender. तो मतलब इनके टेन्योर में देखिए कंपनी ने काफ़ी ग्रोथ दिखाया, ज़रूर देखिए काफ़ी प्रॉब्लम्स भी फेस किए, उसको भी कोई डिनाई नहीं कर सकता है, बट ज़रूर देखिए इनका रेजिग्नेशन भी थोड़ा सा कंपनी के लिए कोई इतना खास पॉजिटिव स्टेप नहीं है, राइट। आपको समझना पड़ेगा बिकॉज इनके स्टेप में इनको देख सकते हैं तो इन्होंने काफ़ी बड़े समय तक देखिए काम किया। कुछ समझिए ना, माइक्रो फाइनेंस लेंडर था एक बैंक, उससे बैंक बनाया और उससे देखिए सब्सटेंशियल डिपॉजिट्स आए, कुछ एक्विजिशंस इनके द्वारा किए गए जो भी अपने आप में काफ़ी बढ़िया थे। तो अपने आप में देखिए इन्होंने कंपनी की पूरी ग्रोथ स्टोरी के अंदर योगदान दिया और कंपनी को बढ़ते हुए देखा है, बनते हुए देखा है, ये स्पेसिफिक बात है। अब इनका नो डाउट देखिए कल बाजार में हिसाब से तो इसके ऊपर नेगेटिव रिएक्शन दे सकता है। वैसे ये बात साफ है कि देखिए पहले ही इनका रेजिग्नेशन आने की खबर थी क्योंकि जुलाई में इनका टेन्योर एंड हो रहा था। सो अब ये देखना है कि हाँ इस पर किस तरीके से रिएक्शन देगा, क्योंकि पिछले पाँच साल में शेयर ने काफ़ी खराब प्रदर्शन किया है। एक वेल्थ डिस्ट्रॉयर आप कह सकते हैं, सिक्सटी थ्री परसेंट यहाँ पे इन्वेस्टर्स ने अपना पैसा खोया है। लॉन्ग टर्म में अगर आप देखेंगे तो fifty seven point nine one percent इसने अपना इन्वेस्टर्स का पैसा खोया है। जब से लिस्ट हुआ है तब से सिर्फ पैसा खोया ही खोया है। तो अपने आप में देखिए कुछ इतना खास बढ़िया नहीं कर पाया जब से बाजार में लिस्ट हुआ है। लेकिन जैसे मैंने कहा अगर आप खुद पूरी कंपनी को देखेंगे तो उन्होंने कंपनी को ग्रो किया है। अभी भी देखिए इकतीस करोड़ की इसकी मार्केट कैप है, बची हुई है। तो इसका मतलब क्या है कि देखिए इन्होंने कंपनी को, जिसमें मैंने कहा एक छोटे से काफ़ी बड़ा किया, माइक्रो फाइनेंस लेंडर से बैंक बनाया। अब ये देखना है कि यहाँ पे जो नेक्स्ट सीईओ आता है वो कितना बढ़िया रह पाता है, कितना बढ़िया कर पाता है, ये देखने वाली बात होगी। अगला शेयर दोस्तों जो कल गिरने वाला है जिसका नाम है प्रोमैक्स पावर लिमिटेड। जी हाँ, करीबन एक सौ पैंतीस रुपये अस्सी पैसे पे शेयर ने क्लोजिंग दी थी। और दोस्तों कल इसके बोनस का आपको एक्स डेट देखने को मिलेगा। जो बोनस है दोस्तों प्रोमैक्स पावर में कल देखने को मिलेगा। बोनस किसमें दिया गया है? वन इस टू वन में दिया गया है और एट अप्रैल दोस्तों इसकी एक्स डेट रखी गई है। तो कल शेयर आपको 50 परसेंट तक का फॉल दिखाता हुआ नजर आएगा। क्यों? बिकॉज दोस्तों उसके पीछे का रीजन है वन इस टू वन बोनस का एडजस्टमेंट हमको देखने को मिलेगा स्टॉक की प्राइस के अंदर। तो कल शेयर में इसके कारण बड़ी गिरावट आपको अगर देखने को मिलती है तो चिंता करने वाली बात नहीं है। शेयर में दोस्तों इसका एडजस्टमेंट हमको देखने को मिला, जिसके कारण दोस्तों ये जो शेयर है कल गिरता हुआ नजर आएगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। कितना गिरेगा? पचास परसेंट गिरता हुआ नजर आएगा, इस बात का ध्यान रखना। नेक्स्ट स्टॉक दोस्तों आता है अडानी विलमार। अडानी विलमार वैसे तो करीबन तीन सौ बावन पे क्लोजिंग दिया, दो रुपये पैंतीस पैसे की गिरावट हमको देखने को मिली। और पिछले अगर एक महीने में आप देखेंगे तो कोई स्टॉक का अच्छा प्रदर्शन नहीं रहा है, बल्कि शेयर भी, ये शेयर भी वो शेयर रहा है जिसने काफ़ी देखिए तेज़ी से इन्वेस्टर्स का पैसा पहले बनाया और फिर अपने आप में गंवाया, हम ये कह सकते हैं। क्योंकि इसने जिस तरह की तेज़ी दिखाई थी वो अपने आप में काफ़ी दमदार थी। जहाँ पे लिस्ट हुआ था उसके बाद से काफ़ी तेज़ी से ग्रो किया, काफ़ी तेज़ी से बढ़ा, बट फिर उतनी तेज़ी से दोस्तों शेयर नीचे भी आ गया। तो अपने आप में आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर top bottom to the top and top to the bottom की कहानी इसकी रही है। अब दोस्तों यहाँ पर हुआ क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट खबरें निकल कर आई है।
और खबर क्या है, कंपनी ने अपना क्यू फोर का अपडेट दिया है। एडिबल ऑयल फूड बिजनेस दोस्तों यहाँ पर हम कह सकते हैं रिकॉर्ड डबल डिजिट ग्रोथ दिखाई है करीबन Q four F Y twenty four के अंदर, driven by Holi wedding season, इस तरीके का अपडेट निकल कर आया है। तो मतलब इनका जो Q four F Y twenty four का जो अपडेट आया है वो बेसिकली पॉजिटिव अपडेट आया है, कोई नेगेटिव अपडेट हमको देखने को नहीं मिला है। और इसीलिए दोस्तों यहाँ पर हो सकता है कि कल आपको स्टॉक में एक्शन भी देखने को मिले। अडानी विलमार ने ऑलमोस्ट डबल डिजिट ग्रोथ दिखाई है इनके एडिबल ऑयल और फूड बिजनेस के अंदर during Q four. However company ने भी कहा है कि डिक्लाइन इनको देखने को मिला इनके एक्सपोर्ट्स बिजनेस के अंदर जो एनिमल फीड का है, और इसी ने मतलब कंपनी का ओवरऑल वॉल्यूम ग्रोथ को चार परसेंट सालाना तौर पर डाउन किया है। ये दोस्तों कंपनी ने अपडेट दिया है। तो मिक्स्ड हमको नंबर्स आते हुए देखने को मिले हैं क्योंकि एक्सपोर्ट उस तरीके से बढ़िया नहीं हो पाया, तो ये भी एक रीज़न हो सकता है कि जिसके कारण दोस्तों शेयर कल आपको मिक्स्ड रिएक्शन दिखाए। वैसे तो देखिए अपडेट जो कंपनी का है वो मोर ओवर पॉजिटिव है, बट मार्केट्स भी देखिए अब किस तरीके से इस कंपनी को रीड करता है, इसके नंबर्स को, वो देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। तो कल आपको पता चलेगा कि शेयर किस तरीके से दोस्तों यहाँ पर बढ़ता है, गिरता है या फिर क्या करता है, कल हमको पता चल जाएगा। नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों वेदांता, जो नो डाउट देखिए काफ़ी बढ़िया किया था फ्राइडे के सेशन में, और पिछले अगर आप एक महीने में देखेंगे तो शेयर में अच्छी तेज़ी देखने को मिली है, पंद्रह सोलह परसेंट शेयर चला है, पिछले पाँच दिनों में भी ऑलमोस्ट पंद्रह परसेंट शेयर चल गया था, तो पिछला हफ्ता तो काफ़ी बढ़िया रहा। अब दोस्तों और बढ़िया कर सकता है ये कल, क्यों? क्योंकि अच्छी खबर निकल कर आई है। खबर क्या है? Black rock, ADIA, domestic funds Vedanta के अंदर हाइक करेंगे स्टेक, ये खबर निकल कर आई है। मतलब हाइक किया है स्टेक, ये खबर निकल कर आई है। तो दोस्तों जो वर्ल्ड लार्जेस्ट एसेट मैनेजर है black rock, Abu Dhabi investment authority जिसको हम दोस्तों बोलते हैं एडीआई है, उनके द्वारा यहाँ पर स्टेक बढ़ाया गया। डोमेस्टिक म्यूचुअल फंड्स जैसे ICICI mutual fund, Nippon India mutual fund, इनके द्वारा भी दोस्तों जो होल्डिंग है वो बढ़ाई गई है by almost two percent during the last four months in the market. तो दोस्तों यहाँ पे जैसे ही अपडेट निकल कर आया इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न का, तो इसमें यह पता चला कि एडीआई है, ब्लैक रॉक, इन सबने यहाँ पर स्टेक जो है वो बेसिकली इंक्रीज करी है। सेम टाइम एफ I S ने भी दोस्तों अपनी जो स्टेक है वो ऑलमोस्ट 1.2 परसेंट से यहाँ पर हम कह सकते हैं मतलब इंक्रीज करी है। और नो डाउट देखिए यहाँ पर जो रिसेंट रैली हमको देखने को मिली है, क्योंकि जो इनके demerger प्लान्स है और जिस तरीके से कंपनी अपने लोन को कम कर रही है, मतलब जिस तरीके से इनके ऊपर डेट है उसको कम करती हुई नजर आ रही है, उसके कारण दोस्तों शेयर चला है। और इसके कारण एक डोमेस्टिक कॉल भी देखने को मिला बाय डोमेस्टिक और इंटरनेशनल फंड्स। दूसरी बात, जिस तरीके से दोस्तों चाइना में डेटा निकल कर आया, राइट, जो मेटल्स का डेटा निकल कर आया, जिस तरीके से दोस्तों इकोनॉमिक डेटा निकल कर आया, वो अपने आप में काफ़ी पॉजिटिव था, because याद रखिएगा चाइना सबसे बड़ा मार्केट है मेटल का, और वहाँ पर अगर अच्छा, अच्छा डेटा निकल कर आता है तो हमारे यहाँ पर भी जो मेटल कंपनीज है उनके अंदर खासा इफेक्ट आपको देखने को मिलता है। नो डाउट ये बात भी ध्यान रखिएगा, जिस तरीके से अभी इसराइल और ईरान के बीच में भी खबरें निकल कर आ रही है, उसका भी इंपैक्ट पड़ सकता है, पॉजिटिव इंपैक्ट ही पड़ेगा मेटल्स पे। तो बहुत सारी चीज़ें दोस्तों जो नो डाउट देखिए मार्केट्स के अंदर प्ले कर रही है, बट वेदांता ऐसा लगता है कि कल बढ़िया करेगा, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशंस है।
लास्ट स्टॉक दोस्तों आ जाता है वोडाफोन आइडिया। अब वोडाफोन आइडिया दोस्तों अगर देखा जाए तो पिछले एक महीने में काफ़ी हम कह सकते हैं उतार चढ़ाव रहा है, लेकिन पिछले हफ्ते की अगर बात करता हूँ तो शेयर नीचे गिरता हुआ नजर आया 1.84%। लेकिन अब दोस्तों एक इंपॉर्टेंट खबर निकल कर आई है। खबर क्या है? खबर ये है कि दोस्तों वोडा, वोडाफोन आइडिया के अंदर ऑलमोस्ट अब यहाँ पे शेयर्स वर्थ 2075 करोड़ यहाँ पर अलॉट किए जाएंगे ग्रुप एंटिटी को। जी हाँ, अब वोडाफोन आइडिया के अंदर हम कह सकते हैं एक रिवाइविंग प्लान चल रहा है। जिस तरीके से 20,000 करोड़ दोस्तों कंपनी यहाँ पर रेस करेगी, लगातार खबरें निकल कर आ रही है कि अब यहाँ पर वोडाफोन आइडिया को किस तरीके से बचाया जा सके, इसके ऊपर कंपनी काम कर रही है। क्योंकि जो ये 20,000 करोड़ का अप्रूवल मिला, राइट, ये क्यों किया जा रहा है? ये किया इसलिए जा रहा है ताकि दोस्तों कंपनी को रिवाइव कर सके, कंपनी को अलाइव कर रखे, राइट। क्योंकि कंपनी जिस तरीके से ख़राब दौर से गुजर रही है, अपने आप में देखिए प्रॉब्लम तो है। अब वोडाफोन आइडिया दोस्तों अगर आप खुद नोटिस करेंगे तो यहाँ पे 2075 crore to Oriana investment private limited and Aditya Birla group entity, उनको दोस्तों यहाँ पे जो शेयर्स है बेसिकली प्रेफरेंशियल बेसिस पे दिए जाएंगे और उनसे दो हज़ार पचहत्तर करोड़ रुपए रेस किए जाएंगे। अब ये दोस्तों इशू प्राइस जो है वो रखी गई है 14.87, higher than the closing price of 13.36, मतलब और ऊपर यहाँ पर शेयर जो है वो खरीदते हुए नजर आएगी ये कंपनी, ये हम कह सकते हैं। बोर्ड ने ये भी अप्रूव किया है कि ये जो अथोराइज शेयर कैपिटल है उसको दोस्तों यहाँ पर कर दिया गया है to 1 trillion split into 95,000 crore shares and 5,000 crore preference share, और ये दोस्तों बढ़ाया गया है। अब नो डाउट देखिए इसके ऊपर आगे और क्या कंपनी एक्शन लेती है तो हमको देखने को मिलेगा, बट मेरे सबसे बाजार इसको एक पॉजिटिव वे में लेगा क्योंकि ऊपर खरीदा गया है, जो करंट प्राइस है उससे ज़्यादा प्राइस में खरीदा जा रहा है, तो आई थिंक इसके कारण शेयर इसको पॉजिटिवली लेगा। अब देखते हैं क्या होता है, बट अगेन ये बहुत मुश्किल है मुझे, मुझे अभी भी आप मुझसे पूछेंगे तो रिवाइविंग प्लान इसके काफ़ी टफ लगते हैं, इस बात में मुझे तो कोई डाउट नहीं है, क्योंकि जिस तरीके से दोस्तों रिलायंस, जियो और एयरटेल ने कैप्चर किया है मार्केट, वो बहुत मुश्किल है कि ये किस तरीके से फिर ग्रो कर पाएंगे। बट लेट्स सी क्या होता है, क्योंकि कुछ भी हो सकता है, क्योंकि जिस तरीके से दोस्तों जियो ने मार्केट कैप्चर किया कोई सोच नहीं सकता था, और जिस तरीके से कैप्चर किया जा सकता है इस पूरे स्पेस के अंदर मार्केट, वो कोई सोच नहीं सकता है। तो आई थिंक इसको ज़्यादा हम अभी रहने देते हैं, बट इसके ऊपर कल रिएक्शन हमको देखने को मिल सकता है पॉजिटिवली, ये मेरे हिसाब से मुझे लगता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना। Thank you friends for watching this video.